गाइज अक्सर एक सवाल मैं काफ़ी ज़्यादा अपने कमेंट बॉक्स में पढ़ता हूँ कि हमें कैसे बेस्ट ट्राइपॉड खरीदना चाहिए अपनी फ़ोटोज़ या फिर वीडियोस के लिए, किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कैसे हमने जो है पता लगाना है कि महंगे ट्राइपॉड और सस्ते ट्राइपॉड में क्या फ़र्क होता है। तो आज की वीडियो में मैं सारी चीज़ें कवर करने वाला हूँ, ट्राइपॉड से रिलेटेड कैसे खरीदना है, क्या फ़र्क होता है, फ़ोटोज़ के लिए कौन सा अच्छा है, वीडियो के लिए कौन सा अच्छा है, वो सारी चीज़ें आपको आज की इस वीडियो में पता लग जाएगी, सो that आप अगर लेने की सोच रहे हैं ट्राइपॉड तो आपको आसानी हो जाए खरीदने में। तो वीडियो को देखना पूरी एंड तक, तभी आपको अच्छे से समझ आएगा कि ट्राइपॉड कैसे खरीदना है। सो हे गाइस, मेरा नाम साहिल है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और आप भी शामिल हो जाइए मेरे यूट्यूब परिवार में। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं अब इस वीडियो को शुरू।
जानिए photography और वीडियो प्रोडक्शन से रिलेटेड हर एक बात। Watch, learn, enjoy.
तो सबसे पहले बात आती है कि फोटोज़ के ट्राइपॉड में या फिर वीडियोस के ट्राइपॉड में फ़र्क क्या होता है। अभी मेरे हाथ में जो है ये है फोटोज़ का ट्राइपॉड, मतलब अगर आप photography करना चाहते हैं तो ये उस वे में यूज़ ज़्यादा होता है। तो ये है मेरे पास वैनगार्ड का एल्टा प्रो ट्राइपॉड। सबसे बड़ी बात जो सबसे बड़ा फ़र्क जो होता है वीडियोज़ या फिर फोटोज़ के ट्राइपॉड में वो होता है इसकी बिल्ट इन क्वालिटी और वेट का। जो photography के लिए ट्राइपॉड बने होते हैं वो थोड़े लाइट वेट होते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि लाइट वेट है तो उसमें मजबूती कम होगी। लाइट वेट इसलिए बने होते हैं ताकि वो कॉम्पैक्ट रहे, आप उसे आसानी से कहीं भी ले जा सकें। बट अगर हम बात करें वीडियो के ट्राइपॉड की तो वो थोड़े हैवी होते हैं क्योंकि हमें उस पर हैवी कैमराज माउंट करने पड़ते हैं। I am not talking about सिर्फ D S L R, D S L R की सिर्फ बात नहीं कर रहे। अगर आप रेड कैमरा भी लगाते हैं या फिर हैवी कैमरा लगाते हैं तो उसके लिए आपको हैवी ट्राइपॉड चाहिए होता है। इसलिए जो photography के लिए आप जब भी ट्राइपॉड लें तो वो आप कॉम्पैक्ट लें, लाइट वेट लें और उसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी हो। दूसरी चीज़ गाइज, हमें फ़र्क जो अभी देखने को मिलता है वो होता है हेड का। अभी जो photography के लिए हेड होता है वो हमें कुछ इस तरह का मिलता है, ये है बॉल हेड। इसके अंदर क्या है गाइस, कोई भी आपको स्टिक नहीं मिलती। आप अगर कैमरा मूव करना चाहते हैं तो, अगर मुझे अपना कैमरा मूव करना है मैं यहाँ पर माउंट करके ये स्क्रू को लूज करके ये जो चीज़ है मैं आराम से इसको मूव कर सकता हूँ, इस चीज़ को आराम से मूव कर सकता हूँ। सो that अगर मुझे पोर्ट्रेट मोड में शूट करना है तो मैं कैमरा माउंट करके इसको इस तरह से पोर्ट्रेट कर सकता हूँ। मेरा कैमरा यहाँ पर माउंट हो जाएगा और इस तरह से शूट कर लेगा। तो इसके अंदर जो है हमें इस तरह का माउंट मिलता है अगर हम photography के पॉइंट ऑफ व्यू से लेते हैं। और गाइज अगर आप टॉप एंगल से शूट करना चाहते हैं, मान लीजिए आप प्रोडक्ट का शूट कर रहे हैं, उस तरह की पर्पस के लिए भी इसमें काफ़ी अच्छा फीचर दे रखा है। आप इसको इस तरह से ओपन करके आराम से ओवर द शोल्डर कर सकते हैं। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। ये ऐसे निकल के और ये इसमें डल जाता है और हमने कुछ इस तरह से जो है इसको यूँ कर सकते हैं और ये यहाँ पर लॉक हो जाता है। अब गाइज आप जो है कैमरा को माउंट कर सकते हैं यहाँ पर और ये लेग्स जो है इस तरह से ओपन हो जाती है। तो इस तरह से लेग्स ओपन करने के बाद कैमरा आप यहाँ पर माउंट कर सकते हैं और जो कैमरा है वो फेस की तरफ, नीचे की तरफ जो है फेस करवा सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा जो है बेनिफिट मिलता है ट्राइपॉड में। काफ़ी गाइज आपको जो है वैरायटी मिल जाती है शॉट्स की। आप इस ट्राइपॉड से photography के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छी तरह के जो है शॉट्स ले सकते हैं।
नॉर्मल शॉट्स तो ले ही सकते हैं, बट आप टॉप एंगल शॉट भी ले सकते हैं। और गाइज अगर आप ट्राइपॉड खरीद रहे हैं, देखो ये फीचर हर ट्राइपॉड में अवेलेबल नहीं होता, तो कोशिश करें आप अगर फोटोज़ के लिए ट्राइपॉड लेने तो उसमें ये वाला फीचर हो, वो है लेग्स की एक्सपेंडेबिलिटी का। अगर आप लेग्स को ओपन करना चाहते हैं तो नॉर्मल यूजर जो ट्राइपॉड होते हैं वो बस इतने खुलते हैं, अगर इसको खोलना चाहे तो इतने ही खुलते हैं। अगर आप लेग्स को और ज़्यादा एक्सपेंड करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर बटन दिया होता है, इस बटन को अगर आप प्रेस करके ऊपर करेंगे तो काफ़ी एक्सपेंड हो जाती है। मान लीजिए मैं तीनों लेग्स को एक्सपेंड करता हूँ तो ये जो है काफ़ी हद तक जो है एक्सपेंड हो जाती है। अब ये काम आता है अगर आप लो लेवल शॉट लेना चाहते हैं। मैं लो लेवल शॉट लेके दिखाता हूँ, मतलब आपको इसको स्टैंड करके दिखाता हूँ कि ये लो लेवल में किस तरह से काम करता है, कैसे ये आपके यूज़ आ सकता है। तो मान लीजिए मैं इसको अब ज़मीन पर रखता हूँ, तो ये मैंने रख दिया यहाँ पर ज़मीन पर, और ज़मीन पर रखने के बाद मान लीजिए मैं कैमरे को यहाँ पर माउंट करता हूँ इस तरह से। तो गाइज होता ही है कि अगर आप इस पर कैमरा माउंट करते हैं तो आपको आसानी हो जाएगी जब आप इस एंगल से शॉट लेना चाहते हैं। अब क्या होगा कि मैं अपने कैमरा पे यहाँ, अपने कैमरा को यहाँ पर माउंट करूंगा और बॉल हेड से जो है आराम से एडजस्ट कर लूँगा अपने कैमरा को, इस तरह से जो है एडजस्ट कर सकता हूँ। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ आपको देखने को मिलती है इस तरह के ट्राइपॉड में। हर ट्राइपॉड में ये फीचर नहीं मिलता, बट कोशिश करिए अगर आपके बजट में इस तरह का फीचर मिल रहा है ट्राइपॉड में तो आप ज़रूर इस तरह का ट्राइपॉड खरीदें। अगली चीज़ गाइज मेरे को इस तरह के ट्राइपॉड में जिसमें बॉल हेड होता है उसकी सबसे बढ़िया खास बात ये लगती है कि मान लीजिए आपका ट्राइपॉड सीधा नहीं है, मान लीजिए आपने एक लेग खोली, वो इतनी खोल दी और आपने दूसरी लेग जो है खोली नहीं, मतलब कैमरा जो, जो ट्राइपॉड है वो टेढ़ा आपने माउंट कर दिया, मतलब टेढ़ा आपने रख दिया, इस तरह से टेढ़ा है। आप टेढ़े ट्राइपॉड में भी अपने कैमरा को सीधा कर सकते हैं इस बॉल हेड की मदद से। आप यहाँ पे बॉल हेड से एडजस्टमेंट करके उसको स्टिल सीधा कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैंने ये लेग खोली, मैं करके दिखाता हूँ, मैं एक बार कैमरा डाउन कीजिए आप, मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये मान लीजिए मैंने एग्जाम्पल के लिए ये लेग खोली और मैंने ये लेग जो है काफ़ी टेढ़ी कर दी इस तरह से। अब क्या हो गया गाइज, आप थोड़ा सा कैमरा और नीचे करिए करिए ताकि आपको व्यूअर्स को भी दिख जाए आराम से। अब क्या होगा गाइज, मान लीजिए मैं अगर कैमरा माउंट करता हूँ तो कैमरा मेरा इस पोजीशन में माउंट होगा इस तरह से। तो अगर मैं फोटो खींचूंगा तो मेरा कैमरा काफ़ी टेढ़ा होगा, बट अगर मैं चाहता हूँ मेरा कैमरा ठीक रहे तो मैं यहाँ से बॉल को है चेंज करूंगा और इस तरह से किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकता हूँ। तो मेरा जो अगर नीचे का पोर्शन टेढ़ा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरा माउंट जो है यहाँ से ऑटोमेटिकली ठीक कर देगा उस चीज़ को, मैं अपने हिसाब से एडजस्टमेंट कर सकता हूँ। तो इसकी काफ़ी अच्छी बात लगती है ये वाली। अब गाइज ये तो होगी photography के ट्राइपॉड के बारे में बात, पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि ये जो ट्राइपॉड है जो मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ, ये अल्टा प्रो, इसका लिंक मैं कोशिश करूँगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने की। ये आप फोटोज़ और वीडियोज़ दोनों में यूज़ कर सकते हो नो डाउट, क्योंकि ये एक्सपेंसिव भी काफ़ी है, हैवी क्वालिटी है, मतलब बिल्ड क्वालिटी अच्छी है और इसके जो फीचर्स हैं वो ओवरऑल दोनों में काफ़ी हद तक काम आ सकते हैं। पर ये ज़्यादातर जो है photography में मैं यूज़ करता हूँ, मैंने लिया भी उसी पर्पज़ के लिए है। अब कैमरा के लिए ट्राइपॉड लेते वक्त स्पेशली photography के लिए आपने एक बात का ध्यान रखना है गाइस कि जो पेलोड है वो आपने चेक करना है कि आपके पास लेंस कौन सा है। मान लीजिए आपके पास 70 टू 200 mm लेंस है या फिर आपके पास हैवी लेंस है, तो आपने हमेशा ये चेक करना है कि जो ट्राइपॉड आप खरीद रहे हैं उसकी पेलोड कैपेसिटी कितनी है, वो कितना वजन सह सकता है।
ऐसा ना हो आप कमज़ोर ट्राइपॉड ले लो, सस्ता ट्राइपॉड ले लो हज़ार रुपये वाला, और जब आप उस पर कैमरा माउंट करो तो वो गिर जाए या फिर वो बैलेंस ही ना कर पाए। तो हमेशा ट्राई करें कि अगर आपके पास फुल फ्रेम बॉडी है या फिर आपके पास हैवी लेंसेज है तो आप कम से कम तीन चार हज़ार की रेंज वाला ट्राइपॉड खरीदे ताकि जो है आपको बिल्ड क्वालिटी अच्छी मिले, उतना ही वो अच्छा स्टेबल होगा। देखो गाइस क्या होता है कि जितना बढ़िया आप ट्राइपॉड लोगे उतनी अच्छी स्टेबिलिटी होगी, उतना ही अच्छा मूवमेंट होगा। ये चीज़ गाइस मैं आपको आगे डिटेल में समझाऊंगा, बट अभी के लिए गाइस photography के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने इन चीज़ों का ध्यान रखना है जब आप ट्राइपॉड लें। तो गाइस कंक्लूजन यही है, अगर आप photography के पॉइंट ऑफ व्यू से ट्राइपॉड ले रहे हैं तो जो चीज़ मैंने आपको बताई, जो फीचर्स मैंने आपको बताया, अगर वो आपको आपके बजट में मिलते हैं तो उससे बढ़िया बात कुछ नहीं हो सकती, क्योंकि उस ट्राइपॉड में काफ़ी ऐसे फीचर्स हैं जो आपको photography में काफ़ी हेल्प करेंगे। आप अलग-अलग एंगल से, लो एंगल से, टॉप एंगल से शूट कर सकते हैं इस तरह के ट्राइपॉड में। अगर आप बेसिक ट्राइपॉड लेते हैं हज़ार या फिर पंद्रह सौ की रेंज में, तो आपने सिर्फ दो चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले कि वो मजबूत हो, स्टेबिलिटी बढ़िया हो, स्ट्रॉन्ग हो। दूसरा ये कि वो आपके कैमरे का पेलोड उठा ले। दैट्स इट गाइज. आपको ये दो चीज़ें मिलती हैं तो बहुत अच्छी बात है, और उससे ज़्यादा फीचर्स मिल रहे हैं तो और भी ज़्यादा अच्छी बात है, डिपेंड ऑन योर बजट. अब बात करते हैं वीडियो के ट्राइपॉड्स की, तो मैं आपको वीडियो के ट्राइपॉड्स की कुछ चीज़ें बताता हूँ जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि वीडियो के लिए ट्राइपॉड कैसे खरीदा जाता है और क्या फ़र्क है वीडियो के ट्राइपॉड में फोटो ट्राइपॉड से। अब बात आती है गाइस वीडियो के ट्राइपॉड की, तो सबसे पहले मैं आपको वीडियो का ट्राइपॉड दिखाना चाहूँगा किस तरह का होता है। तो ये है वीडियो का ट्राइपॉड जो मैंने खरीदा था लगभग पंद्रह सौ की रेंज में। अब सबसे पहली चीज़ आपने जो नोटिस करी होगी इस ट्राइपॉड में वो है इसके साथ स्टिक। अगर आप कैमरा में मूवमेंट करना चाहते हैं, शॉट में मूवमेंट करना चाहते हैं, टिल्ट करना चाहते हैं, पैन करना चाहते हैं, तो आप कैमरे को टच नहीं करके कर सकते। मतलब उसमें आपको इतनी ज़्यादा मतलब स्मूथनेस नहीं मिलेगी जितनी इसमें मिलेगी। तो आपको इसमें मिलती है स्टिक। और इसका अगर आप हेड देखें तो आपको हेड में भी काफ़ी फ़र्क देखने को मिलेगा। इसके अंदर कोई बॉल हेड नहीं है, इसके अंदर है दूसरा हेड जो काफ़ी स्मूथ जो है मूव करता है। अगर मुझे शूट करना है तो मैं आराम से स्मूथ मूवमेंट के साथ इसमें शूट कर सकता हूँ, कोई भी मेरे को जो है ज़्यादा जोर लगाना नहीं पड़ रहा। काफ़ी अच्छी ग्रीजिंग या फिर हम कहें ऑयलिंग इसमें कर रखी होती है कंपनी की तरफ से, जिससे हमें काफ़ी आसानी हो जाती है शॉट लेने में। तो आप जब वीडियो के लिए ट्राइपॉड ले रहे हैं ना, तो आपको हमेशा इस बात का ध्यान रखना है कि कितना स्मूथ रन कर रहा है। आप उस पर कैमरा माउंट करिए और ये चेक करिए कि कितनी स्मूथली वो रन कर रहा है, कितनी स्मूथली शॉट ले पा रहे हैं आप उससे। दूसरी चीज़ गाइज, यहाँ पे आपको दो स्क्रू मिलते हैं, इससे है मूवमेंट। यहाँ पे अगर आप मूवमेंट करना चाहते हैं इस तरह से तो भी आप आराम से कर सकते हैं। ये बात गाइज सिर्फ डीएसएलआर पर ही अप्लाई नहीं होती, आप अगर अपने मोबाइल के लिए भी ट्राइपॉड ले रहे हैं तब भी आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, आपने इस तरह से ट्राइपॉड चेक करना है मूवमेंट के मामले में। ये दो तरह की मूवमेंट आपको मिलती है, एक इस तरह से और एक इस तरह से। अब बात आती है कि इसकी स्टेबिलिटी या फिर स्ट्रॉन्गनेस क्या होती है, क्यों इसमें स्ट्रॉन्गनेस ज़्यादा होती है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो इसके अंदर यहाँ पे जॉइंट्स दे रखे हैं इस तरफ।
ये गाइस इसलिए दे रखे हैं क्योंकि आप इस पर हैवी कैमरा लगाएंगे तो लोड ज़्यादा होएगा और लोड ज़्यादा होगा तो जाहिर सी बात है हमें स्टेबिलिटी ज़्यादा अच्छी चाहिए। और कैमरा ऊपर से माउंट है, आप मूवमेंट भी कर रहे हैं तो हमें इसकी लेग्स को स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इसलिए काफ़ी कंपनी ऐसे डिज़ाइन बनाती है जिसमें इस तरह की सपोर्ट होती है। जितना ज़्यादा आप पैसा लगाते जाएंगे, जितना अच्छा आप ट्राइपॉड लेते जाएंगे, उतना ही बढ़िया आपको स्टेबिलिटी, उतने ही बढ़िया कंट्रोल आपको जो है ट्राइपॉड में देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो ट्राइपॉड में ज़्यादा कुछ होता नहीं है क्योंकि आपने जो है सिर्फ पैन और टिल्ट ही करना होता है। तो मेन उसमें बात आती है सिर्फ और सिर्फ स्टेबिलिटी की और मजबूती की कि कितना लॉन्ग लास्ट है, कितना अच्छा स्टेबिलिटी उसके अंदर है। अब ट्राइपॉड कहने को लाख लाख रुपए के भी आते हैं, पचास हज़ार के भी, भी आते हैं और दस पंद्रह हज़ार के भी आते हैं। मतलब ये डिपेंड करता है कि आप कैमरा कौन सा यूज़ कर रहे हैं। अगर आप बिगनर हैं तो आपके लिए दो ढाई हज़ार तक का मैक्सिमम ट्राइपॉड काफ़ी होता है। मैं फ़ोटोज़ और वीडियोज़ दोनों तरह के ट्राइपॉड के लिंक जो मुझे अच्छे लगते हैं, जो मैंने देखे हुए हैं, Amazon के नीचे डाल दूंगा, वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। मेक श्योर आप कोई भी ट्राइपॉड खरीदे तो उसकी डिस्क्रिप्शन में ये पढ़ लेना कि उसका पेलोड कितना है, वो आपका कैमरा और जो किट लेंस है उसको हैंडल कर पाएगा या फिर नहीं कर पाएगा। तो गाइज वीडियो ट्राइपॉड में स्टेबिलिटी के अलावा अगर हमें एक चीज़ देखनी होती है तो वो होता है वीडियो हेड। तो आपको स्टार्टिंग की रेंज में कुछ इस तरह का वीडियो हेड मिलेगा और भी काफ़ी तरह के जो है वीडियो हेड हमें देखने को मिलते हैं जैसे जैसे आपका प्राइस रेंज अच्छी होती जाएगी। तो वीडियो हेड के ऊपर मैं कोशिश करूंगा एक और वीडियो बनाने की, बट आपको एज ए बिगनर जो है इस तरह का अगर वीडियो हेड मिलता है तो काफ़ी आप इससे काफ़ी अच्छे जो है क्रिएटिव शॉट ले सकते हैं। अब बात आती है गाइस कि अगर आप महंगा ट्राइपॉड लेते हैं तो आपको क्या फ़र्क देखने को मिलता है। तो गाइस जैसे आप महंगा ट्राइपॉड लेते हैं, जिस हिसाब से बजट बढ़ाते हैं, उतना ही ट्राइपॉड में जो है जो हेड होता है उसकी स्टेबिलिटी और भी ज़्यादा स्मूथ हो जाती है, मूवमेंट स्मूथ हो जाती है और जो ओवरऑल क्वालिटी होती है, बिल्ड क्वालिटी होती है, वो काफ़ी ज़्यादा बेटर हो जाती है। वीडियो ट्राइपॉड में गाइज और कुछ खास बात नहीं होती देखने वाली, जहां तक मैंने नोटिस किया है, मतलब जहां तक मैं यूज़ करता हूं ऑन फील्ड अगर मैं बात करूं तो इसी तरह के फीचर जो है वीडियो ट्राइपॉड में ज़्यादा यूज़ होते हैं। और इसमें पैन और टिल्ट की सबसे ज़्यादा मेन बात होती है कि आप कितनी स्मूथ मूवमेंट कर पाते हैं। I hope guys इस वीडियो से आपकी ट्राइपॉड से रिलेटेड ऑलमोस्ट सारी क्वेरीज दूर होगी होगी। इन केस अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में।